नमस्कार, मैं हूं दीपक और आप देख रहे हैं DskTalkss. आइए बात कर लेते हैं बिग बॉस OTT के कल के एपिसोड की और एक दिन पहले वाला एपिसोड जिसमें कि मनीषा कैप्टन बन गई थी। वो कैप्शंस लिखो, किसका टाइटल ज़्यादा अच्छा होगा, इसके आधार पर जज करके आपको एल्विश और एक और जो लड़की आई है, अरे कौन लड़की है यार, मैं तो उसका नाम भी भूल गया। इनफैक्ट वो जो लड़की जो वाइल्ड कार्ड बन के आई है एल्विश के साथ, एल्विश तो भाई गजब गजब, मतलब ज़बरदस्त तरीके से जलवा दिखा रहा है। और जैसा कि मैंने अपने एक वीडियो में कहा भी था पहले कि एल्विश बाहर तो बहुत दहाड़ता है, देखते हैं अंदर वो क्या करता है क्या नहीं। और कहना गलत नहीं होगा कि एल्विश यादव जैसा बाहर है, उसका सार्काज्म, उसका स्वैग, उसके वन लाइनर्स और एकदम सूखे मुंह से, मतलब उसके चेहरे पर कोई एक्सप्रेशन या फिर बॉडी लैंग्वेज ऐसा लगता नहीं है कि वो सामने वाले को रोस्ट कर रहा है, लेकिन बहुत ही कम शब्दों में वो रोस्ट करके सामने वाले की धज्जी उड़ा देता है। जो कि हमने कल भी देखा जब वो विमल इलायची वाली टास्क चल रही थी, जहाँ पर इसने एल्विश ने अविनाश के बारे में ऑलमोस्ट वही सारे शब्द बोले जो कि अपने वीडियो में मैं भी आपके सामने बोल चुका हूँ। जैसे कि मैंने अविनाश को चुगलखोर चाची बोला था, मैंने इसको अविनाश को फट्टू चंद फटोलिया बोल रखा है, और ये अविनाश के बारे में मैंने पहले भी कहा है कि लड़कियों पर ज़्यादा चढ़ता है। तो क्या एल्विश यादव ने मेरे वीडियो देखे? नहीं यार, वो कहाँ से मेरे वीडियो देखेगा, मेरे वीडियो तो मेरे खुद के सब्सक्राइबर नहीं देखते। <laughs>
गजब बेइज्जती है।
हालांकि ये जो मैंने कहा है ये मजाक की बात नहीं है, मेरे खुद के सब्सक्राइबर मेरे वीडियो ज़्यादातर नहीं देखते हैं, तो एल्विश तो क्या ही देखेगा। हाँ, लेकिन हाँ, एल्विश ने बाहर बैठ कर के वो सारी चीज़ें महसूस करी और देखी जो कि एक दर्शक के नाते मैं भी देख रहा हूँ और एक्सप्रेस कर रहा हूँ अविनाश के बारे में, फलक के बारे में, जिया के बारे में, जड़ के बारे में। Pooja Bhatt को तो एल्विश ने आते से अपनी ताई जी बोल दिया है कि मेरी ताई जी भी गलत नहीं हो सकती, आप तो खैर कभी गलत हो ही नहीं सकती। हालांकि वो Pooja Bhatt जो कि बहुत ज़्यादा मैच्योर हैं, एक्सपीरियंस होल्डर हैं, समझदारी की पीपड़ी बजाती फिरती हैं, शायद उन्हें ये सार्काज्म समझ में नहीं आया कि एल्विश यादव ने कम शब्दों में आकर के न सिर्फ पूजा बल्कि सारे घर वालों की दुनिया हिला दी। और Pooja Bhatt की दुनिया तो कल रात को JiyaShankar ने भी हिला दी। मुझे ये JiyaShankar कोई खास ज़्यादा पसंद है नहीं, लेकिन जिस तरह से जिया ने एकदम करारे जवाब देकर के बोलती बंद कर दी इसकी Pooja Bhatt की। और ये Pooja Bhatt जिसने कि थोड़ी देर पहले कहा था कि जिया अब्यूज़ करती है, गाली देती है, ये करती है, वो करती है, वही Pooja Bhatt थोड़ी देर के बाद शट the fuck up बोल करके गाली गलौच वाले तेवर पर उतर आई। अब ये तो मुझे कहना पड़ेगा कि मैं JiyaShankar को पसंद करूं या ना करूं, वो भटकती जवानी, कंफ्यूज्ड आत्मा, डम्ब डम्बर डम्बेस्ट सब कुछ है, लेकिन वो इकलौती ऐसी लड़की है बिग बॉस के घर में अभी जो Pooja Bhatt को एक रियलिटी चेक दे सकती है। अदरवाइज कमोबेश सारे के सारे कंटेस्टेंट Pooja Bhatt के स्लेव बन चुके हैं, इंक्लूडिंग fuqra Insaan भी। fuqra Insaan जो कि अब तक काफ़ी अच्छा जा रहा था, इनफैक्ट लग रहा था कि भैया one and only winner material वही है। मुझे लग रहा है कि फुकरा को एक रियलिटी चेक मिलना बहुत ज़्यादा ज़रूरी था, because वो कंफर्ट जोन में जा चुका था। आपने देखा भी है बीते टाइम में जितनी भी टास्क हुई हैं कमोबेश हर एक टास्क में फुकरा ने बहुत उम्दा परफॉर्मेंस दिया है। कुछ एक टास्क तो एक तरफा वो जीत भी गया, फिर वो कैप्टन भी बना था। तो मुझे लग रहा है कि मेकर्स भी समझ गए थे कि फुकरा जो है ना वो थोड़ा सा कंफर्ट जोन में जा रहा है, उसके सामने कोई कंपटीशन नहीं है। ऐसे में एल्विश यादव का बिग बॉस के घर में आना दोनों के लिए, यानी कि फुकरा और मेकर्स दोनों के लिए एकदम ज़बरदस्त वाली बात है, क्योंकि एक तरफ मेकर्स को टीआरपी मिलेगी, भर भर के शो को लोग देखेंगे। जैसे कि मैं जो कि इस शो को ऑलमोस्ट देखना बंद कर चुका था क्योंकि शो में कुछ इंटरेस्टिंग चीज़ें तो होती हैं नहीं, लेकिन एलविश यादव ने आकर के इस मरे हुए बिग बॉस के शरीर में प्राण फूंक दिए हैं। और वो fuqra Insaan जो कि शायद पहले से ही मान करके चल रहा था कि उसके सामने कोई कंपटीशन नहीं है, वो आराम से जीत जाएगा, तो उस fuqra Insaan को भी एक तगड़ा वाला रियलिटी चेक मिला है। और इस रियलिटी चेक ने fuqra Insaan को इतना ज़्यादा झकझोर दिया है कि कतई नेक्स्ट लेवल का इनसिक्योर लगने लगा है fuqra Insaan. fuqra Insaan जो कि थोड़े दिन पहले तक एकदम, अगर मैं बाहुबली पिक्चर के रेफरेंस से बोलूं तो जैसे भल्लाल देवा अपनी वो प्रतिमा बनवाता है, उसे लगता है कि उसकी प्रतिमा बहुत बड़ी है, लेकिन सडनली बाहुबली की प्रतिमा आपको पीछे से दिखाई जाती है। जिस अंदाज में SS Rajamouli ने बाहुबली पिक्चर का वो सीन हम सबको दिखाया है ना कि भल्लाल देवा समझ रहा है कि वो सबसे बड़ा है लेकिन उससे भी बड़ा है बाहुबली, उसी तरह से यहाँ पर बिग बॉस के घर में यानी एक और बीबी, यहाँ पर fuqra Insaan समझ रहा था कि भाई उसके आगे कहीं कोई कॉम्पिटिशन नहीं है, सडनली वहां पर एलविश आ जाता है और fuqra Insaan कहीं ना कहीं बैक सीट पर चला गया है। जब से एलविश यादव आया है तब से सिर्फ वही वही दिखाई दे रहा है, और ना सिर्फ वही वही दिखाई दे रहा है बल्कि वो ये भी दिखा रहा है कि एलविश यादव जैसे लोग बिग बॉस के लिए परफेक्ट होते हैं। भाई साहब एकदम अनफिल्टर्ड इंसान है। रियलिटी शो में ऐसे ही लोगों की ज़रूरत होती है जो कि जो मन में है वो बोलने का दम रखें, शो को इंटरेस्टिंग बनाने से पीछे ना हटें। जिस तरह से ये अविनाश, फलक और ये सब एक कंफर्ट जोन में जा चुके हैं, इन्हें वो नींद से उठा रहा है, कुछ कंट्रीब्यूशन दो शो को, इस तरह की चीज़ें वो कर रहा है। मानना पड़ेगा भाई साहब ये बंदा रियलिटी शो के लिए ही बना है। और इसके अंदर मैं कहीं कहीं थोड़ी बहुत अपनी छवि देख लेता हूँ, क्योंकि मैं भी अनफिल्टर्ड हूँ, मुझे भी एकदम देसी कह सकते हैं और मुंह पर बोलने वाला कह सकते हैं, लेकिन इसको एलविश को देख करके मुझे ये कहीं ना कहीं एक सुकून है, चलो हम नहीं जा पाए, कोई अपने जैसा बंदा है वहाँ पर जो कि अपने मन की बात बोलने से पीछे नहीं हटता। तो ये चीज़ मुझे इसकी बहुत अच्छी लग रही है। और जिस तरह से कल एपिसोड के स्टार्ट में ही ये अविनाश बड़ा सफिस्टिकेटेड जैसे बन रहा था और बात कर रहा था, भाई तू डियो लगा के सोया कर, तो एलविश क्या बोलता है, क्यों भाई डियो लगा के क्यों सो भाई, तो अपनी नाक बंद करके सो जाया कर, तुम मेरे बगल सूंघने आते हो क्या? बहुत ही मतलब मैं उसके अंदाज में नहीं बोल पा रहा हूँ, लेकिन आपने अगर वो सीन देखा है तो आप हंसी नहीं रोक पाए होंगे जिस तरह से उसने बोलती बंद करी कि भाई तू अपने नाक बंद करके सो जाया करना, कौन बोलता है मेरे बगल में आके चिपक के सो। बहुत बढ़िया तरीके से बोलता है, बहुत बढ़िया तरीके से सामने वाले की बोलती बंद कर देता है, मतलब चारों खाने चित्त कर देता है एलविश यादव सामने वाले को। और ऐसा नहीं कि सिर्फ बोलने में या फिर आर्ग्यूमेंट में या फाइट में, इनफैक्ट कल जो एक टास्क हुई थी वहां पर भी आपने देखा होगा कि एलविश ने क्या पॉइंट रखे थे और फलक के क्या गुर्दे छील दिए थे। न सिर्फ फलक बल्कि थोड़ी देर के लिए तो आपको दिखा भी होगा कि इसके फुकरा के भी गुर्दे छिल गए थे कल।
इनफैक्ट कल रात को जब वो विमल इलायची वाली जो टास्क थी जिसमें कि सारे घर वालों ने एल्विश यादव को नंबर 1 दिया, जड़ बुद्धि और वो बेबिका के डांस को नंबर 2 दिया, और fuqra Insaan यानी कि अभिषेक मल्हान जो कि अब तक हर एक टास्क जीतता आया था, लेकिन कल वो नंबर 3 पर आया। और जब वो स्टेज पर आता है और थोड़ी देर पहले जब उसे बैठा हुआ दिखाया भी गया था, उसकी बॉडी लैंग्वेज से क्लियरली दिख रहा था कि उसके गुर्दे छिल गए हैं, उसे ये हार बर्दाश्त नहीं हो रही है। तो यहीं पर आप समझ सकते हैं कि एल्विश यादव ने कितना नेक्स्ट लेवल का इनसिक्योर कर दिया है fuqra Insaan को। जब से ये बंदा आया है एल्विश यादव, हर कहीं बस एल्विश यादव के ही चर्चे हैं। और ये fuqra Insaan जो कि खुद एक यूट्यूबर है, अपने ही फेलो यूट्यूबर का वो मजाक भी उड़ा रहा है और मजाक उड़ाने वाला को साथ भी दे रहा है। मुझे याद आ रहा है इस सीज़न के स्टार्ट में I think पहला या दूसरा दिन, हाँ पहला ही दिन था घर के अंदर का, जब इसने पुनीत सुपरस्टार ने मौत का खेल खेलना शुरू करा था। आप देखिए कि पुनीत सुपरस्टार अपने घर पर और बिग बॉस के घर में मौत का खेल यानी कि कुछ भी चीज़ें, साबुन, सोडा, शैम्पू सब अपने ऊपर डालता रहता है, उसे कहीं कोई दिक्कत नहीं होती। लेकिन इसी बिग बॉस के घर में जब टॉर्चर टास्क में तेल शैम्पू डाला जाता है तो कंटेस्टेंट उस चीज़ को इनह्यूमन बोलने लगते हैं। अब अगर पुनीत सुपरस्टार ये सारी चीज़ें देखेगा तो वो खूब जोर से हंसेगा, because इस चीज़ जैसे कि घर वाले टॉर्चर बोल रहे हैं, ये तो बाएं हाथ का खेल है पुनीत के लिए, वो तो गटर में कूद जाता है, सब कर लेता है। लेकिन ऐसी चीज़ें जब टॉर्चर टास्क में डाली जाती हैं तो कंटेस्टेंट ह्यूमैनिटी की पीपड़ी बजाने लगते हैं। खैर मुद्दे की बात यह है कि पुनीत ने जब मौत का खेल खेलना शुरू करा था तब fuqra Insaan ने उसको और ज़्यादा पंप करा था कि हाँ करो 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 करो। और मैंने अपने रिव्यू में पहले बोला भी था उस टाइम पर कि एक तरफ तो इसने उसे पंप कर दिया, फिर बाद में बोलता नहीं यार ऐसा नहीं करना था। तो एक डबल स्टैंडर्ड जो है ना वो फुकरा के दिखाई दिए थे, और फुकरा के डबल स्टैंडर्ड हमें यहाँ पर भी दिखाई दे रहे हैं। वो खुद यूट्यूबर है और जब इसको अब इसका क्या नाम है एल्विश यादव, इसकी वॉकिंग का, इसके चलने के अंदाज़ का ये लोग मजाक उड़ा रहे थे, लहरिया लहरिया ऐसे चल रहा है। अब अगर फलक और जिया इनके ऊपर कुछ बोल दिया जाएगा तो भाई वो बॉडी शेम हो जाएगी। अब मेरा सवाल यहाँ पर अभिषेक मल्हान से है जो कि खुद एक यूट्यूबर है, और भूलना नहीं चाहिए अविनाश ने एक बार कहा था कि यूट्यूबर यूट्यूबर ये पुनीत और ये अभिषेक fuqra Insaan एक ही ट्यूब में सवार हैं। ये जितने भी एक्टर्स हैं वो अपनी कम्युनिटी वालों की ही पीपड़ी बजाते हैं, you scratch my ass I scratch your ass, इस अंदाज में वो चलते हैं। तो यहाँ पर एक्टर्स की मंडली में बैठ करके एक यूट्यूबर एक फेलो यूट्यूबर का मजाक उड़ा रहा था। हालांकि लाइव फीड का एक क्लिप मैंने देखा जहाँ पर मॉर्निंग में ये एल्विश यादव पूछता भी कि भाई क्या बात हो रही थी, तो अभिषेक उससे बोलता भी कि तेरे चलने का मजाक उड़ा रहे थे। अब एक लड़के के चलने का मजाक ही उड़ा सकते हैं, उसे लहरिया बोल सकते हैं, खुद भी बोल सकते हैं, लड़कों को ये लोग जनाने भी बोल सकते हैं, गे भी बोल सकते हैं, बट अगर लड़का यही चीज़ एक लड़की के बारे में बोल दे तो वो सडनली बॉडी शेमर बन जाता है। जैसे कि हम आए दिन देखते रहते हैं, अभिषेक मल्हान कुछ भी बोलता है तो बेबिका को लगता है कि बॉडी शेम कर रहा है, ये है वो है। इनफैक्ट एक दिन पहले के एपिसोड में हमने देखा भी ना, जब ये बेबिका अभिषेक के माँ बाप पर गई थी, अभिषेक ने धो करके रख दिया था। अगली मॉर्निंग ये बेबिका और Pooja Bhatt बैठे थे, जहाँ पर Pooja Bhatt कह रही थी मुझे तो बहुत गुस्सा आई, बहुत बुरा लगा जब उसने कहा कि अगर तेरी जगह कोई लड़का होता तो देखता मैं क्या करता।
मतलब how can you say that. मतलब बेबिका एक लड़की होकर कुछ भी कह सकती है, बट अभिषेक पलटवार भी नहीं कर सकता। और शायद हम आज रात को देखें जब JiyaShankar रोएगी, एक वुमन कार्ड खेलेगी कि भाई बॉडी शेम कर दिया, ये कर दिया, वो कर दिया। आप लोग किसी लड़के को लहरिया बोल सकते हो, जनानी बोल सकते हो, लड़का कुछ बोल दे तो वो बॉडी शेमर हो जाता है, बदतमीज़ हो जाता है। तो ये भर भर के फीमेल कंटेस्टेंट जो है ना, ये भर भर के त्रिया चरित्र दिखाती फिरती हैं। ये फलक जो कि लहरिया लहरिया बोल रही थी, अब इस फलक के भाई शीजान के बारे में हम कुछ बोल देंगे तो फलक को बड़ी मिर्ची लगेगी, फिर वो आंसू बहाने लग जाएगी। वैसे फलक की तो क्या बोलती बंद करी थी ये विमल वाली टास्क में, जब एल्विश ने अविनाश की धज्जियां उड़ा करके रख दी थी, तो अविनाश की सस्ती वकील और एकदम उनकी चड्डी बड़ी जो है ये FalaqNaaz, इनके ज़्यादा गुर्दे चल रहे थे। भाई बिग बॉस ने कहा था किसी एक को बुलाना है, और जब ये बोल रही थी सुनने में प्रॉब्लम है, सुना ही नहीं देता, तो एल्विश ने क्या कहा, आप डॉक्टर हो क्या, आप डॉक्टर हो, इलाज कर दो मेरा। मतलब फलक क्लीन बोल्ड। अब इन लोगों को क्या है ना, देखिए ये Pooja Bhatt कहें या फिर ये अविनाश या जितनी भी टीवी जो गैंग है या बॉलीवुड गैंग है, ये सारे लोग क्या है ना कि बहुत ही सेफ चलते हैं। इन्हें कॉन्ट्रैक्ट पता है, सबको एमजी मिली हुई है, कुछ करें ना करें ये तो आराम से आगे पहुंच ही जाएंगे। और इन्हें बर्दाश्त नहीं होता कि कोई बाहर से आया हुआ आउटसाइडर इनके ऊपर रूल कैसे कर ले, इन्हें बर्दाश्त ही नहीं होती किसी और की तरक्की। और जिस तरह से कल जिया ने आईना दिखाया था इसको Pooja Bhatt को, वाकया क्या हुआ था, ये जो सोशल मीडिया के इन्फ्लुएंसर्स आए थे, एक बंदे ने उठा करके वो सूटकेस फेंक दिया था जिसमें कि जिया के कुछ कपड़े वगैरह थे। अब इस बात के ऊपर बाद में जब चर्चाएं चलती रहती हैं तो Pooja Bhatt अलग ही बोलती है कि फ़र्क नहीं पड़ता लड़की के कपड़े या लड़के के, इसका मुद्दा नहीं बनना चाहिए। अच्छा, इसका मुद्दा नहीं बनना चाहिए तो साइरस के अंडों का मुद्दा क्यों बन रहा है? ये Pooja Bhatt जो कि अक्सर बड़ी बड़ी बातें करती रहती है और कहती है कि छोटी छोटी बातों के मुद्दे नहीं बनने चाहिए। जब आलिया अपना पैड भूल गई थी तब तो सबको बड़ी दिक्कत हो गई थी, अनहाइजीनिक हो गया था पूरा माहौल। लेकिन बेबिका अगले दिन जब पैड छोड़कर आ गई तो सबके मुंह में सांप सूंघ गया। यही नहीं, ये Pooja Bhatt वो Pooja Bhatt है जो आलिया को, जिया को आए दिन टोंट मारती रहती थी कि तुम्हें बेबिका पसंद नहीं है तो उसका बर्थडे का केक क्यों खा लिया। अब ये केक खा लिया ये कोई बहुत बड़ी बात है क्या? ये भी तो चिंदी पिंदी बातें हैं। Pooja Bhatt करे तो भाई अच्छी बात है, वही चीज़ अगर जिया या कोई और बोल दे तो वो गलत बात हो जाती है। और जिस तरह से यहाँ पर ये Pooja Bhatt एक डायलॉग दे रही थी कि लिसन हनी, टैलेंट से काम नहीं मिलता है, आपका दिल अच्छा होना चाहिए। तो Pooja Bhatt अपनी पिक्चर में लोगों का टैलेंट देख करके उन्हें रोल देती है या फिर दिल देख करके? क्योंकि जहाँ तक हमने ऑडिशंस दिए हैं, जहाँ तक हमें पता है आप कितने अच्छे हैं, आपका दिल कितना अच्छा है, ये सारी चीज़ें कोई नहीं देखता इंडस्ट्री के अंदर। इंडस्ट्री के अंदर सिर्फ दो ही चीज़ें चलती हैं, या तो आपका टैलेंट या फिर आप एक नेपो किड हो तो। और वहाँ पर भी आपका टैलेंट बैक सीट ले लेता है अगर नेपो किड आगे आ जाए तो। नेपो किड्स में टैलेंट हो ना हो वो आगे बढ़ ही जाते हैं। अब आप कुछ दिन में देखिएगा शाहरुख की लड़की सुहाना खान जो कि कमला का हमला लगती है, लेकिन कैसे उसे इंस्टाग्राम पर मिलियंस ऑफ लोग फॉलो करने लग गए हैं, बड़े बड़े ब्रांड्स मिलने लग गए हैं। यही नहीं, ये शाहरुख की लड़की तो किसान बन करके करोड़ों रुपए की ज़मीन भी खरीद चुकी है किसान बन करके। तो कैसे ये पावर में बैठे लोग, पैसे वाले लोग गरीबों का हक मार लेते हैं, हमेशा अपने आप को सुपीरियर दिखाते हैं। उसके बाद ये लोग बड़ी बड़ी बातें कर देते हैं Pooja Bhatt जैसे लोग कि टैलेंट फेड हो जाता है, ब्यूटी फेड हो जाती है, आपका कैरेक्टर और आपका दिल ही सब कुछ आपको दिलाता है। तो Pooja Bhatt इंडस्ट्री में 30 साल हो गए हैं, 30 साल में आपका वो मुकाम क्यों नहीं बन पाया? आपकी छोटी बहन आपसे ज़्यादा सक्सेसफुल कैसे हो गई? क्या आपका दिल अच्छा नहीं था? क्या आप में टैलेंट नहीं था? आपकी बहन का दिल ज़्यादा अच्छा है क्या? क्योंकि इंस्टाग्राम पर उसे बहुत ज़्यादा लोग फॉलो करते हैं। I wish इस तरह के कुछ सवाल जवाब होते तो मज़ा आता, लेकिन जिस तरह से जिया ने धोया है Pooja Bhatt को और Pooja Bhatt को मजबूर कर दिया अब्यूज़ करने के लिए, तो Pooja Bhatt जो कि कहती कि वो हर्ड मेंटेलिटी में बिलीव नहीं करती है, वो अब्यूज़ नहीं करती है, suddenly shut the fuck up. मतलब जिया ने ऐसे शब्द बाण छोड़े कि Pooja Bhatt उन शब्द बाणों का सामना नहीं कर पाई और गाली गलौच पर उतर आई। और पूजा के दो सस्ते चपरासी जो है, एक है वो अविनाश और एक है वो फलक, वो तो पीबी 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 ही करते रहते हैं। अब यहाँ पर ना एक इंटरेस्टिंग वाला ट्विस्ट देखिए, पूजा के सस्ते वकील हैं अविनाश और फलक, पूजा सस्ती वकील है बेबिका की, बेबिका के हार्डकोर हेटर बन चुके हैं अविनाश और पलक। अब देखें कैसे यहाँ पर मतलब का व्यवहार चल रहा है। पूजा जिसे कि जिया टॉक्सिक लगती है, घटिया लगती है, लेकिन घर की विलन नंबर 1, जैसे कि अभिषेक ने मॉन्स्टर भी कहा था कि भगवान भी इसको नहीं समझा सकते, सुधार सकते, तो वो बेबिका जो कि नेक्स्ट लेवल की टॉक्सिक पदार्थ है, वो बेबिका Pooja Bhatt को डिग्निटी से भरी लगती है। Pooja Bhatt जो कि निहायत ही दोगली है, वो एकदम पीबी पीबी करके उसके तलवे चाटती हैं फलक और अविनाश। पूजा एकदम सिर आंखों पर रखती है बेबिका को, जबकि बेबिका जो है वो अविनाश और फलक को फूटी आंख नहीं भाती है। तो यहीं पर आप समझ जाइए कि यहाँ पर कैसे मतलबी लोगों का मतलब वाला व्यवहार चल रहा है। कोई भी यहाँ पर एक दूसरे को फूटी आंख नहीं भाता है, लेकिन कैसे ये अविनाश और फलक डबल गेम खेल रहे हैं। ये जिया को भी अपनी गुड बुक्स में रखना चाहते हैं और ये खुद पूजा की गुड बुक्स में रहना चाहते हैं, और पूजा रखना चाहती है बेबिका को अपनी गुड बुक्स में। और बेबिका तो हमेशा से ही चाहती है कि भट्ट की बेटी जो है वो बेबिका को ब्लाइंड सपोर्ट करे, लेकिन बेबिका को फलक, अविनाश, जिया और fuqra Insaan कतई पसंद नहीं करते। और इन सब के बीच में है Pooja Bhatt, जो कि सेंटर ऑफ अट्रैक्शन है, जो कि दुनिया को दिखाती है कि वो सबसे महान है, वो डिग्निफाइड है, वो क्लासी है, उनका दिल बहुत अच्छा है, वो घर में सबको इक्वल ट्रीट करना चाहती हैं। अगर Pooja Bhatt वाकई में इक्वलिटी की पक्षधर है, जो कि वो कहीं से कहीं तक नहीं है, वो एक नंबर की फेक फेमिनिस्ट है। Pooja Bhatt को अगर इतनी ज़्यादा फिक्र है इक्वलिटी की, तो वो सबको बोल दे कि कोई भी Pooja Bhatt को पूजा जी ना बोले। घर में जी दी की कहीं कोई जगह नहीं है, सब इक्वल कंटेस्टेंट हैं। लेकिन Pooja Bhatt की बातें is equal to गधे की लातें, जो वो बोलती है वो कभी करती है नहीं। बड़ा दिल दिखाओ, you know what, मेरी एज हो चुकी है, इंडस्ट्री में काम, अबे इंडस्ट्री में किसको काम मिले काम ना मिले उससे तुमको क्या लेना देना है यार। इंडस्ट्री का मतलब Pooja Bhatt नहीं होता है। पता नहीं क्यों बीते काफ़ी सीजन से सलमान खान और इस सीजन में ये Pooja Bhatt लग गए हैं कि भैया इंडस्ट्री में काम करना है, तुमने एक ही पिक्चर करी है हनी, एक पिक्चर से उड़ो मत, इंडस्ट्री में काम बड़ा दिल देख करके मिलता है। तो ये ऑडिशन में क्यों बोलते हैं कि इतनी हाइट चाहिए, सांवला रंग चाहिए, गेहुआ रंग चाहिए, बाल ऐसे चाहिए? सीधा क्यों नहीं लिख देते कि आपका दिल अच्छा होगा तो हम आपको लीड रोल दे देंगे? ऐसा होता है क्या? तो ये छूतिया बनाना बंद करो Pooja Bhatt, सीधी सी बात है। I wish कि कोई जाकर के Pooja Bhatt को इस अंदाज में जवाब दे करके आए, लेकिन जाएगा कौन, हमें तो बुलाते हैं नहीं, और हमारे अलावा I don't think कि कोई बोल भी पाएगा Pooja Bhatt के मुंह पर ऐसा। मैं कहना तो नहीं चाहता था, लेकिन अभिषेक भी कहीं ना कहीं पूजा का एक स्लेव जैसा ही हो गया है। वो पूजा के अगेंस्ट खुल करके स्टैंड नहीं लेता है, और जिस तरह से फलक दी, पूजा दी, ये दी, वो दी, अरे वो कंटेस्टेंट हैं यार, मौका पड़ेगा तो वो तुम्हारे पिछवाड़े पर लात मार करके तुम्हें बाहर कर देंगे। लेकिन फलक दी, पूजा दी, अरे हो गया दी दी दा दा दी दी दू, वो कंटेस्टेंट है और कंटेस्टेंट की तरह उनसे बिहेव करो तो ज़्यादा बेहतर होगा। लेकिन पता नहीं, कुछ कॉन्ट्रैक्ट के क्लॉज हो सकते हैं, कुछ मजबूरियां हो सकती हैं, बिग बॉस 17 का ऑफर हो सकता है। अदरवाइज ये fuqra Insaan जो कि फर्स्ट वीक में आया था, Pooja Bhatt से बोला था कि चिल्लाने से आवाज़ में दम नहीं आ जाता, वो वाला fuqra Insaan जो है ना वो कहीं ना कहीं भीड़ में गुम हो चुका है, और शायद उसे जगाने के लिए एल्विश की एंट्री हुई है। और जब से एल्विश आया है तब से तो भैया एल्विश ही एल्विश दिखाई दे रहा है। चाहे वो एक वो कोई बंदा आया था, दीप ऐसा करके कुछ नाम था उसका, जो कि टॉवेल वगैरह हवा में लहरा रहा था, उसने I think एक या दो बार गलती से या फिर जानबूझ करके टॉवेल जो थी वो इसको एल्विश को मार दी थी या धोखे से लगी थी, लेकिन बाद में एल्विश ने क्या करारा जवाब दिया ना, एकदम टॉवेल लेकर के, वो टॉवेल उड़ी जा रही है, फटकार फटकार करके दिया थोबड़े पर। और वो बीसी आंटी भी आई थी, मलिश्का भी आई थी, ये सब तो फालतू पंती चीज़ें थी। ऐसी टास्क हमने बिग बॉस 16 में भी देखी थी, तो there was nothing new जिसके बारे में बात की जाए। और हाँ, मनीषा कैप्टन बन गई, तो मनीषा जिस तरह से काम का बोल रही है तो सबके गुर्दे छिल रहे हैं कि भैया ऐसा है वैसा है। मनीषा को एक मौका मिला है तो अपनी लीडरशिप वो दिखा रही है, और I don't think कि उसने कुछ गलत बोला कि भैया तुमने ये तेज पत्ता गरम मसाले सारे क्यों खोल दिए, फ्रीज साफ कर दो। मनीषा से फलक को प्रॉब्लम है, फलक का खास है अविनाश, और अविनाश की गुड बुक्स में रहती है जिया, तो ये सब मिल करके कहीं ना कहीं मनीषा पर चढ़ना चाहते हैं, और इनका साथ देकर fuqra Insaan भी थोड़ी देर के लिए मनीषा को कुछ बोल देता है, लेकिन फिर बाद में मनीषा और अभिषेक इनका पैचा वगैरह हो जाता है। वहीं जो एक दूसरी वाइल्ड कार्ड आई है, यार मुझे अब तक उसका नाम याद नहीं आ रहा है, क्या नाम है भाई, वो जनता का दूसरा मेंबर बन के आ चुकी है। और इसी दौरान एल्विश यादव के ऊपर ये काफ़ी डोरे डाल रही है बेबिका। एक दिन पहले उसका वो पाम भी रीड करती है, बड़ी बड़ी बातें करती है, और <laughs> अभिषेक बोलता भी है आज अच्छा अच्छा बोलेगी, 2-4 दिन और रुक जा, उसके बाद बताएगी तेरे को कि तेरा असली भविष्य क्या है। तो बेबिका जो है वो भर भर के कोशिश कर रही है कि एल्विश को खूब अच्छे से इंप्रेस कर दे, क्योंकि अभी देखा जाए तो बिग बॉस के घर में जितने भी लोग हैं उन सब में एल्विश की फैन फॉलोइंग सबसे बड़ी है। तो उस फैन फॉलोइंग को खुश करने के लिए बेबिका एड़ी चोटी का जोर लगा रही है। अच्छा, जोर से याद आया कि भैया हमें लगा था कि वीकेंड का वार जोरदार होगा, लेकिन सुनने में आया है कि सलमान खान वीकेंड पर नहीं आएंगे because उनके कुछ अलग कमिटमेंट्स हैं। तो इस वीकेंड शायद आपको ये कृष्णा या फिर हो सकता है फराह खान को लेकर के आ जाएं या फिर हो सकता है करण जौहर को लेकर के आ जाए। मतलब पब्लिक को पकाने का इंतजाम करेगा इस बार बिग बॉस और बिग बॉस के जितने भी मेकर्स हैं। तो वीकेंड से तो कहीं कोई उम्मीद रखना ही नहीं चाहिए। अब एलिमिनेशन होगा या नहीं होगा, क्योंकि साइरस ऑलरेडी जा चुका है। साइरस जो कि मेडिकल इमरजेंसी की वजह से बाहर गया था, बाहर बैठ करके पॉडकास्ट में बड़ी बड़ी बातें करने लग गया है। तो आप समझ जाएं कि बीमारी इमरजेंसी कुछ नहीं था, साइरस को बाहर निकालना था। और साइरस का शायद एक कॉन्ट्रैक्ट होगा कि वो पब्लिक वोटिंग के बेसिस पर बाहर नहीं जाएगा, इसीलिए उस वीकेंड एलिमिनेशन कर दिए कैंसिल और मंडे को निकाल दिया। ये बिल्कुल वैसा ही था जैसे कि साजिद खान का कॉन्ट्रैक्ट रहा होगा। साजिद खान जब जब उसमें आता था नॉमिनेशन में, वोटिंग लाइन बंद हो जाती थी, और जैसे ही साजिद का 15 वीक का कॉन्ट्रैक्ट हुआ ख़त्म, साजिद आप जा सकते हैं। तो पब्लिक वोट या फिर वोटिंग की क्या इंपॉर्टेंस है, क्या महत्व है, ये आप समझ सकते हैं। वैसे वोटिंग का महत्व तो राजनीति में भी अब कम ही होता जा रहा है। जिस तरह से महाराष्ट्र में जो लोग विपक्ष में थे वो सत्ता का हिस्सा बन चुके हैं। इसके ऊपर एक वीडियो लेकर के मैं आने वाला हूँ, शायद आज लाऊँ या फिर कल लाऊँ, लाने वाला ज़रूर हूँ, ये तो पक्की बात है। चलिए इन्हीं सारी बातों के साथ ये वीडियो मैं कर देता हूँ ख़त्म। आप कमेंट करके बताएं जिस तरह से एल्विश यादव आया और छा गया है एल्विश यादव, मतलब उसकी प्रेजेंस, उसके वन लाइनर्स, उसका सरकाजम नेक्स्ट लेवल है। अगर ये एल्विश यादव डे वन से आता तो I think इसे जीतने से कोई नहीं रोक सकता था। मुझे अभी भी लग रहा है कि एल्विश एक वाइल्ड कार्ड नहीं, एक गेस्ट के रूप में आया है, एक मेहमान के रूप में आया है, ऐसा मुझे लग रहा है। He is the highest paid मेहमान अब तक की बिग बॉस की हिस्ट्री का, ऐसा भी कुछ रिपोर्ट्स में आया है। खैर एल्विश के बारे में, उसकी पर्सनैलिटी के बारे में, उसके वन लाइनर्स, उसके सरकाजम के बारे में क्या है आपकी विशेष टिप्पणी? और क्या आपको नहीं लग रहा कि एल्विश के आने के बाद से fuqra Insaan बहुत ज़्यादा डिप्लोमेटिक भी हो गया है और बहुत ही ज़्यादा इनसिक्योर भी हो गया है और टीवी गैंग के कहीं ना कहीं रंग में रंग चुका है fuqra Insaan? आपका क्या मानना है, आप भी कमेंट करें। आपने समय निकाला, वीडियो देखा, आपका बहुत बहुत धन्यवाद। और हाँ, वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक ज़रूर कीजिएगा, चैनल को कीजिएगा सब्सक्राइब भी यदि आपने नहीं किया तो। मिलता है अगले वीडियो में। Thank you so much for watching.